आज एक बहुत ही मैतोपूर्ण हैसल आया सुप्रीम कोर्ट का जो इस देश की डेमोक्रेसी इस देश के लोगों के फंडमेंटल राइट को सुरक्षित करने में एक मेल का पत्तर साबित होगा सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि लोगों को राइट टू इन्फॉर्मेशन राइट टू एक्स्प्रेशन वो बड़ी चीज है उसको खतम नहीं किया जा सकता और जो चोर दर्वाजे से फाइनेंस एक्ट लाके सरकार ने कानून बनाया था चोर दर्वाजे से बनाया था इतना मैत्वपूर्ण कानून हमेशा ओर्डिनरी वे जो तरीका है कानून बनाने का परलेमेंट के सामने आके डिसकसन और डिबेट के साथ बनाना चाहिए था उसको फाइनेंसियल बिल की तरह बेस किया गया ये डेमोक्रेसी की हत्या और चो ये सत्तापक्स में जो बैठे हुए लोगों सविदान को मानते नहीं और सत्तापक्स के सारे सिपहसलार इवन अटोर्नी जर्नल या वो सरकारी वकील जो सला देते हैं सरकार को देश के पैसे से जिनका घर चलता है उन्होंने अपराद किया है देश की जनता के साथ धोका कर के गलत सला देके और अपनी सरकार के हिसाब से रबर स्टेंप बनके जो काम किया है इवन कोर्ट को भी गुम्रा करने की लोगों ने कोशिज किये वो अनकांसिचुशन है वो देश-दरो एक तरह से इन लोगों ने देश-दरो का काम किया है और रही बात ये क्यों किया गय इसका लाने का मकसद कि आप लोगों को पता है इसको लाने का एक ही मकसद था कि जो दो नमबर का पैसा बीजेपी को मिलता था या जो एट रही थी वो लोगों से या जिन लोगों को गलत तरीके से बेनिफिट पहुंचा के पुंजी पतियों को जिनकी पुंजी करोना में बढ़ रही थी और देश के लोग इधर फरी निशुल्क राशन के लिए मजबूर हो रहे थे यह वो बड़ा धोका है इकोनोमिक धोका इस देश के साथ सद्धियंत्र है देश दरो है इसका मतलब यह नहीं है कि जो सरकार में हो गए वो खुदा हो गए उन पे भी देश दरो पैसा दो नंबर में लेंगे तो बीजेपी के हर डिश्टिक में जो आलिसान ओफिस बने हैं आरेशेश के बड़े बड़े बहुन बने हैं वो सारे इस देश के खुन पसिने के कमाई से और बरश्टा चार की नियूपे खड़े हुए सात्यों यह बड़ी जांच होगी सत् पैसे का इस देश का परदान मंत्री भी बच पाएगा अगर सही चांच होगी सब बातों का पता चलेगा आरेशेश और बीजेपी के बड़े बड़े लोग जेल में जा सकते हैं दिल्ली सरकार के खिलाप जो आरोप लगाया है जो आप पार्टी के खिलाप आरोप लगाया है कि सराप पॉलिसी की वज़े से इन लोगों ने पैसा कमाया है दो नमबर के पैसे का इदरूदर ट्रांजेक्शन वा जिसकी वसूल ही अब तक नहीं हुई और सुप्रीम कोर्ट में भी कुछ लोग उनको जेल में लंबा रखने के लिए वाइलेशन कर रहे हैं सविधान का भी और लोगों के फंडमेंटल राइट का भी अगर इसी तरह से सरकारी गवा बनाए जाएंगे ये देश का सबसे बड़ा गोटाला है देश के साथ दोका है ये महां तो मेरे ख्याल में पतने कितने करोड की बात कर रहे हैं सराप पोलिसी में तो असली पोलिसी का भी बहुत पैसा आया है अगर सही चांच होगी तो मेरे ख्याल में बहुत जो बड़े-बड़े चेरे हैं देश में जो अपने आपको सुशाशन और बरश्टाचार मुक्त और बरश्टाचार विरोधी और गारंटी सबत और सब को बरश्टाचार के खिलाप लड़ाई करने वाले जो प्रोधा कै रहे हैं वो सबसे बड़े सड़े अंतरकारी देश दरोई और अपरादी साबीत होंगे देश में वाहें किया हूँ होगी कि बनती है सुप्रीम कोट हाई कोट देश की जंता किये उनकी प्रोपर्टी है हम लोग के माद्धे में वहां काम करने के जज़ भी एक माद्धे में है तो इसलिए सुप्रीम कोट इस तरह के मैतोपूर्ण मामलों में भी सुप्रीम कोट से देरी हुई है पता निक कितने हजार करोड़ का गोटाला, बढ़ गया, अगर ये फैंसला पहले आता तो उसे बचा जा सकता था, बहुत सारे ऐसे लोगों की जान बच्जाती जो रिश्वत नहीं देना चाते थे सरकार को, बहुत सारे गलत फैंसले, गलत लोगों को benefit होने से बचा जा सकता था इस देश को, rule of law क विवस्ता होती सुप्रीम कोर्ट की इस तरह की देरी भी बड़ी विचार्णी और चिंता का विशह है हम चाहते हैं सुप्रीम कोर्ट को भी आगार विंति करना चाहते हैं कि इस तरह के कामों में इतनी देरी करना हमारे लोगों का विश्वास हाफ लोगों से उठता है